आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न पूछा गया है कि एल्डिहाइड तथा कीटोन्स क्या होते हैं, सामान्य संरचनाएँ इनकी और साथ में इसका IUPAC नाम लिखिए, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें जो बोला गया है एल्डिहाइड और कीटोन्स के बारे में, ठीक है, ये दोस्तों हमारा जो है एल्डी ऐल्डिहाइड्स और साथ में बोला गया है कीटोन, ठीक है, तो ये हो गया हमारा कीटोन्स, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हमें एल्डिहाइड और कीटोन्स क्या होते हैं ये पूछा गया है, तो सबसे पहले हम इसकी परिभाषा देख लेते हैं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि एल्डिहाइड और कीटोन ये हमारे क्या है दोस्तों, ये हमारे हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न है, ठीक है, जहां पर हमारा क्या होता है कार्बोनिल समूह उपस्थित होता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा एल्डिहाइड और कीटोन्स ये हमारे हाइड्रोकार्बन के व्युत्क्रम है, हाइड्रोकार्बन, ठीक है, ये हमारे हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न है, ठीक है, जहां पर हमारा क्या उपस्थित होता है कार्बोनिल समूह उपस्थित होता है, जहां पर कार्बोनिल, कार्बोनिल समूह उपस्थित होता है, कार्बोनिल समूह उपस्थित होता है, ठीक है। तो अब दोस्तों हम एक एक करके यहाँ पर इनकी संरचना देखते हैं कि यहाँ पर इनकी संरचना यहाँ पर किस तरह से हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे एल्डिहाइड के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं ऐल्डिहाइड्स के बारे में, ये है दोस्तों हमारा ऐल्डिहाइड्स, ठीक है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि यहाँ पर इसकी जो संरचना है, ठीक है, यहाँ पर हमें जो क्रियात्मक समूह देखने को मिलता है, ये अगर दोस्तों मैं यहाँ पर इसकी क्रियात्मक समूह की संरचना की बात करूं तो यहाँ पर हमारा एल्डिहाइड में क्या होता है, ये होता है दोस्तों हमारा आर, ठीक है, आर, और यहाँ पर होता है हमारा कार्बन, जो कि क्या होता है द्विबंध के साथ यहाँ पर जुड़ा होता है ऑक्सीजन से, और एकल बंध में क्या जुड़ा होता है हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। और यहाँ पर आर हमारा क्या है दोस्तों, आर हमारे यहाँ पर एल्किल समूह है, ठीक है। और ये जो कार्बन के साथ द्विबंध के साथ ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही दोस्तों हम कहते हैं कार्बोनिल समूह, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें बोला गया था कि इसकी संरचना, अब इसका IUPAC नाम भी बताना है। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसका IUPAC में नाम देखते हैं कि इसकी जो IUPAC नाम होती है वो किस तरह से निर्धारित होती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कार्बन की संख्या को यहाँ पर देखते हैं। तो कार्बन की संख्या का सबसे पहले हम देखते हैं कि कितने कार्बन की हमारी जो संख्या या फिर श्रृंखला यहाँ पर प्राप्त हो रही है, उसके आधार पे हम क्या करते हैं इसका IUPAC नाम देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम एक एक करके कार्बन की संख्या देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक कार्बन के लिए देखते हैं, जहां पर हमारी कार्बन की संख्या एक होगी। तो एक कार्बन के लिए दोस्तों यहाँ पर हमारे क्या है, यहाँ पर हमारे आर की जगह क्या होगा, हाइड्रोजन लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एच, और यहाँ पर है हमारा सी डबल बॉन्ड के साथ है ओ, और यहाँ पर हमारा एच, और यहाँ पर दोस्तों ये जो हमारा कार्बोनिल समूह है यहाँ पर पहले से एक कार्बन उपस्थित है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इसका नाम क्या हो जाएगा IUPAC में, जब भी दोस्तों IUPAC में नाम लिखा जाता है एल्डिहाइड का, तो वहां पर हमारा जो प्रत्यय होता है, ठीक है, ये जो हमारा प्रत्यय है वो क्या लग जाता है दोस्तों, वो लग जाता है हमारा अल प्रत्यय, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो है एक कार्बन है, एक कार्बन के लिए क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा हमारा मेथेनल, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक कार्बन के लिए होगा हमारा मेथ। अब हमारा जो नाम है इसके अंत में क्या हो जाएगा, अल प्रत्यय लगेगा, तो ये हो जाएगा हमारा मेथेनल, ठीक है। तो इसका जो IUPAC में नाम होगा वो हो जाएगा मेथेनल। इसी तरह से दोस्तों हम दो कार्बन के लिए देख लेते हैं, तो दो कार्बन के लिए हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारा आर की जगह में एक क्या जुड़ जाएगा, मेथिल समूह, तो ये हो गया हमारा सी एस थ्री, एकल बंद में हमारा कार्बन, जहां पर द्विबंध के साथ है ऑक्सीजन और यहाँ पर है हमारा हाइड्रोजन, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिया है दो कार्बन, तो दो कार्बन के लिए दोस्तों यहाँ पर अगर नामकरण किया जाए तो हम इसे एक दो तीन के अनुसार से या फिर हम इस कार्बन को अल्फा, इस कार्बन को बीटा नाम दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसका नाम देखूं IUPAC में, तो यहाँ पर हमारा क्या लिखा जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारा दो कार्बन के लिए क्या होता है दोस्तों, दो कार्बन के लिए होता है हमारा एथ, ठीक है, और ये प्रत्यय कौन सा लगेगा, अल लगेगा, तो ये हो जाएगा हमारा एथेनल, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एथेनल। तो ये इस तरह से दोस्तों हम इसका IUPAC में नाम देखते हैं एल्डिहाइड का। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कीटोन्स के बारे में पूछा गया है, तो अब दोस्तों हम दूसरा जो है कीटोन्स के बारे में देख लेते हैं। तो ये जो हमारी कीटोन्स की संरचना है वो हमारी किस तरह से बनती है, ये होता है दोस्तों हमारा आर, ठीक है, और यहाँ पर हमारा होता है कार्बन, जो कि क्या होता है यहाँ पर द्विबंध के साथ जुड़ा होता है इस तरीके से, ठीक है, ऑक्सीजन। दोस्तों ये जो हमारी कीटोन का क्रियात्मक समूह है, ठीक है, जिसकी हमने संरचना देखी। अब दोस्तों हम इसका IUPAC में नाम देख लेते हैं कि इसका IUPAC में नाम जो है वो किस तरह से कार्बन की संख्या के आधार पर नामांकित होता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो कार्बन की संख्या है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं कार्बन की श्रृंखला, ये हम कितनी कार्बन की संख्या वाली श्रृंखला लेते हैं, हम दोस्तों यहाँ पर तीन कार्बन की श्रृंखला लेते हैं। तो तीन कार्बन की श्रृंखला के दोस्तों सबसे पहले हम तीन कार्बन को इस तरह से व्यवस्थित कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, सभी कार्बन में एकल बंध से इस तरह से जुड़ा होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कीटोन्स की संरचना बनानी है, तो हमें कार्बन के बीच में क्या होगा, इस मध्य कार्बन के बीच में हम क्या ले लेते हैं, द्विबंध का निर्माण करते हैं इस तरीके से। अब इस श्रृंखला को पूरा करेंगे तो ये हो जाएगा सी एस थ्री, ये हो जाएगा सी एस थ्री, और यहाँ पर क्या रहेगा, कार्बन जो है द्विबंध से जुड़ा रहेगा, ठीक है। तो अब दोस्तों अगर मैं इसका IUPAC में नाम देखूं तो यहाँ पर क्या होगा, इस कार्बन को दोस्तों अगर मैं देखूं तो यहाँ पर तीन कार्बन की श्रृंखला है और तीन कार्बन के लिए क्या होता है, प्रोपेन, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा प्रोप, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा कीटोन्स है तो प्रत्यय क्या लग जाएगा, हमारा नॉन लग जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा प्रोपे, प्रोपे नॉन, ठीक है, ये हमारा हो जाएगा प्रोपेनॉन। तो इस तरह से दोस्तों इसका जो है IUPAC नाम हम लिख सकते हैं, ठीक है। और यही दोस्तों मैं प्रश्न में बोला गया था कि हमें यहाँ पर एल्डिहाइड और कीटोन्स क्या होते हैं ये बताना था, और साथ में इसके सामान्य संरचना और IUPAC नाम के बारे में बताना था, जो कि दोस्तों हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।